Hello guys, welcome back to another video. मेरा नाम है ऋषभ और आप देख रहे हैं Mensquats Gym Reviews, जहां पे हम gym accessories और gym equipment का रिव्यू आपके लिए लेकर आते हैं। तो आज मैं आपके सामने रिव्यू कर रहा हूं बारबल एसेसरीज का, जो कि है ये। ये मेरे पास तीन टाइप ऑफ Barbell Collars हैं। अब aluminium collars का डिटेल्ड रिव्यू तो मैंने अपने चैनल के ऊपर डाल रखा है, होपफुली आपने वो देखा होगा। और प्लास्टिक कॉलर्स का भी मैंने साथ में ही रिव्यू कर दिया था और आपको कंपैरिजन दे दिया था। बट इस समय मेरे पास है एक स्पेशल अपीयरेंस अपने जिम के अंदर, which is a spring collar. ये मैं अपने जिम से लेकर आया हूँ और आज मैं आपको इन सारे टाइप्स ऑफ Barbell Collars का एक डिटेल कंपैरिजन देने वाला हूँ कि कौन सा आपके लिए बेहतर रहने वाला है और कौन सा एक प्रैक्टिकल ऑप्शन होता है। सो स्टार्टिंग विथ नंबर वन, ये है स्प्रिंग कॉलर्स। ये नॉर्मली आपने सारे जिम्स के अंदर देखा होगा, इंडिया के अंदर डजन्स की क्वांटिटी के अंदर ये पड़े रहते हैं, बट काफ़ी अंडर यूज्ड चीज़ है ये। लोग ज़्यादातर जब लिफ्ट कर रहे होते हैं तब इन कॉलर्स को लगाते नहीं हैं, जो कि आपको लगाना चाहिए। तो ये स्प्रिंग कॉलर्स हैं, आप इसे स्प्रिंग लॉक्स भी कह सकते हैं। इसके अंदर आपको दो पकड़ मिलती हैं, इसको आपको बहुत फोर्स से स्क्वीज़ करना पड़ता है। अगर आपके जिम के अंदर ये है और आपने यूज़ करा है तो आपको पता होगा ये। और काफ़ी मैकेनिकल टेंशन, आपके हाथ की ताकत बहुत ज़्यादा लगती है। और जब आप लिफ्ट करके आते हैं, आप अपनी प्लेट्स निकालते हैं, वापस से इसे लगाने जाते हैं, तो भाई इतनी ताकत तो इसके, इसको दबाने के अंदर ही खर्च हो जाती है। तो काफ़ी ना old traditional way of using barbell collar वाली बात है, बहुत पुराना डिज़ाइन है ये। और इसके बीच के अंदर सारी रस्ट लग जाती है, इस समय भी इसके ऊपर रस्ट लगी हुई है अगर आप देख पा रहे हो तो। और जब इसको मैं अपने हाथ से स्क्वीज़ करने के बाद इस बारबल के अंदर डालता हूँ तो पूरी स्लीव भी स्क्रैच हो जाती है और इसके ऊपर भी रस्ट लग जाती है। तो इसलिए मैं ये आपको रिकमेंड नहीं करता। और ये कॉलर जो मैं अपने जिम से उठा के लेकर आया हूँ, ये मेरे 50 एम एम के Bullrock Fitness के बारबल के अंदर नहीं जा रहा है। मींस कि ये 50 एम एम के डायमीटर वाला नहीं है। और जो मेरे जिम में जितने बारबल यूज़ कर रहे हैं, जो कि कह रहे हैं कि भाई ओलंपिक बारबल है, तो वो भी ओलंपिक बारबल नहीं है और ये भी ओलंपिक बारबल के लिए नहीं बना हुआ, क्योंकि ये मेरी, जो ये मेरे इसके अंदर देखो जा ही नहीं रहा है बारबल कॉलर के अंदर। तो इसको आप रख दीजिए साइड में। अब आ जाते हैं नेक्स्ट कॉलर के ऊपर, जो कि है प्लास्टिक कॉलर, और जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट है, इजी टू कैरी है, इजी टू यूज़ है। आपको जस्ट इसका लैच खोलना है और ये वाइड ओपन हो जाता है, इतना बड़ा इसका मुंह खुल जाता है और आप इसको आसानी से अपनी स्लीव के अंदर डाल सकते हैं। अब मैं सिर्फ दो फिंगर्स के साथ इसे, अ, अंदर डालता हूँ, देखिए कोई फोर्स लगाने की जरूरत भी नहीं पड़ी और एक ही हाथ से मैंने इसे लॉक कर दिया। अब प्लेट मेरी मूव नहीं कर रही है। बारबल कॉलर यूज़ करने का यही सबसे बड़ा फ़ायदा होता है। अगर आपने दोनों तरफ प्लेट्स लगा रखी हैं और आप कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं, चाहे स्क्वाट्स कर रहे हैं, चाहे बेंच प्रेस कर रहे हैं, तब आपका अगर डिसबैलेंस हो गया बारबल तो प्लेट्स ना एक तरफ से निकल के इस एज से गिर जाती है, तो बारबल कॉलर आपकी प्लेट्स को निकलने नहीं देता। अब ये लगी हुई है और कॉलर लगा हुआ है, अब मैं इसे पुश कर रहा हूँ बट प्लेट बाहर नहीं निकल रही है। तो आपको बाद में जैसे कि डेडलिफ्ट कर रहे हो आप, वेट पटक रहे हो, तो आपकी प्लेट्स जो है ना वो कॉलर से दूर आ जाती हैं, इस वाले एंड से दूर खिसकती जाती हैं धीरे धीरे, तो आपको प्लेट्स वापस से लेकर आनी पड़ती हैं। तो ये कॉलर आप लगा लोगे ना तो आपकी प्लेट्स जैसी की हैं वैसे ही रहने वाली हैं। आप चाहे सात रेपिटेशन मारो, सोलह रेपिटेशन मारो, आपको कभी भी बार बार डिसबैलेंस होता हुआ नहीं लगेगा। तो सेफ्टी के पर्पज से भी काफ़ी अच्छी चीज़ है ये।
थर्ड आ जाता है हमारे पास aluminium collars. इसका मैंने डिटेल रिव्यू कर रखा है और ये सबसे एक्सपेंसिव कॉलर्स है और सबसे ज़्यादा टफ कॉलर्स हैं मार्केट के अंदर, क्योंकि एल्यूमिनियम बिल्ड है तो इसे आप फेंकिए गिराइए तो ये कॉलर बिल्कुल भी नहीं टूटने वाला। और इसके अंदर आपको पूरी रबर लाइनिंग मिल जाएगी पूरे एरिया के ऊपर, ना कि प्लास्टिक कॉलर के अंदर जैसे कि आमने सामने थी, तो ये आपको ज़्यादा बेहतर पकड़ देने वाला है। और पावर लिफ्टर्स जो हैं, वेट लिफ्टर्स जो हैं, वो नॉर्मली ये कॉलर यूज़ करते हैं जब उनकी पूरी प्लेट्स यहाँ तक भरी हुई होती हैं, तो इतनी सारा वजन को होल्ड करने के लिए आपको एक अच्छा Barbell कॉलर भी लगता है, तो वो ये आपको प्रोवाइड करता है। इसका वजन है 380 ग्राम। पेयर जब आप इसे लगा देते हैं दोनों, तो इस तरफ भी और उस तरफ भी, तो 380 ग्राम वजन आपके बारबल के ऊपर बढ़ जाता है, जो कि ज़्यादा बड़ा नहीं है। इसके अंदर आपको थ्री लॉकिंग सिस्टम मिलता है। फर्स्ट ऐसे लॉक होता है, सेकंड ऐसे अनलॉक होता है और थर्ड है इसके अंदर आपको इसे फर्दर पुश करना पड़ेगा। अब ये खुला है पूरा और अब ये इसको आपको अंदर डालना है। सेकंड पोजीशन में आप डालने की कोशिश करोगे तो आपको बहुत ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ेगा। अगर आप इसे थर्ड पे पीछे पुश कर दोगे तो ये खुल जाएगा, तो आप इसे आसानी से निकाल सकते हो और बंद कर सकते हो। बट इसके अंदर आपको दो हाथों को यूज़ करना पड़ेगा क्योंकि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग कॉलर्स है, तो एक हाथ से होगा नहीं। देखिए अब मैंने एक पोजीशन पे तो इसे खोल दिया, बट इसे फर्दर पीछे भी पुश करना है ना मुझे, तो मुझे दो हाथ यूज़ करने पड़ेंगे, जहाँ पे प्लास्टिक कॉलर्स के अंदर मुझे बिल्कुल भी ताकत भी नहीं लगानी पड़ रही थी और एक ही हाथ से काम हो जा रहा था। तो ये पीछे पुश किया, अब इसे आप निकाल सकते हो। तो अगर आप स्प्रिंग कॉलर से तंग आ चुके हो तब आपको प्लास्टिक कॉलर्स के ऊपर आना चाहिए, और जो कि बहुत ही ड्यूरेबल है Bullrock Fitness के। अगर आप प्लास्टिक कॉलर्स यूज़ कर चुके हो, आपको और ज़्यादा स्ट्रॉन्गर ग्रिप चाहिए, क्योंकि पावर लिफ्टर्स पे ना जब बहुत सारी प्लेट्स लगी हुई होती हैं और अगर वो पुश करती हैं तो शायद प्लास्टिक कॉलर्स अपनी जगह से हिल सकता है। उसका एक सब्सटीट्यूट है ये aluminium collar, जो कि आपको ज़्यादा अच्छी ग्रिप देता है बारबल के ऊपर और आपकी प्लेट्स बिल्कुल हिलती नहीं है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा लिफ्टिंग कर रहे हो, 300 केजीज, 250 केजीज, तब आप ऐसे कॉलर्स लीजिए। अगर आप 100 150 कर रहे हैं तब भी प्लास्टिक कॉलर आपके लिए काम कर जाएगा। तो it's a matter of your choice. आप चाहें तो प्लास्टिक कॉलर्स ले सकते हैं जो कि सस्ते आते हैं और काफ़ी ईजी टू यूज़ डिज़ाइन है। मेरी पर्सनल प्रेफरेंस है कि प्लास्टिक कॉलर्स ही आप लीजिए। अगर आप एक अच्छा कॉलर देखना चाहते हैं, क्योंकि ये बहुत सारे कलर्स के अंदर आता है और मेटेलिक फील है इसका, तो काफ़ी अच्छा प्रीमियम लगता है अपने हाथ के अंदर भी और बारबल के ऊपर लगा हुई। तो अगर आपको अपीयरेंस पे जाना है और ज़्यादा होल्डिंग कैपेसिटी पे जाना है कि आपकी प्लेट्स आप बहुत ज़्यादा लोड करते हैं, तब आप aluminium collars ले लीजिए। So thank you for watching this video. अगर आपको barbell collars खरीदने हैं Bullrock Fitness से, तो मैं Buying links आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा, आप अमेजॉन से परचेज कर सकते हैं। So this is all about this video, I hope you liked it. अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Bye bye.